हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। IFMS 3.0 पर आजकल LOGIN में प्रॉब्लम आ रही है। ये LOGIN का सॉल्यूशन क्या है, किस तरह से हमें एरर नहीं मिले, इसके लिए हमें क्या करना होगा। सबसे पहले हमें एक बार मैं आपको बता देता हूँ ये एरर किस वजह से आती है। यहाँ मैंने IFMS का होम पेज ओपन किया हुआ है। सबसे पहले IFMS 3.0 पे क्लिक करेंगे। उसके बाद DDO की हमें आईडी पासवर्ड डालना है। मैं यहाँ पासवर्ड डाल देता हूँ। इसके बाद कैप्चा कोड इंसर्ट करेंगे। इसके बाद LOGIN बटन पे क्लिक करेंगे। एक बार मैं वापस पासवर्ड डाल देता हूँ, पहले से LOGIN था। या चेकबॉक्स पे क्लिक करके हम LOGIN कर लेंगे। LOGIN करने के बाद हमें इस तरह का मैसेज मिलता है, तो हम इसको सेंड एनीवे करते हैं। सेंड एनीवे करने के बाद हमें एम्प्लॉय का नेम शो होता है जो हमारे DDO है। उसके बाद एक्सेस वर्क स्पेस, उसके बाद हमें सिर्फ डेस्क वन और HO मिलता है, तो हम डायरेक्ट यहाँ पे आ जाते हैं और एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे क्लिक करते हैं। ये क्लिक करने के बाद हमें इस तरह का मैसेज मिलता है, IFMS employee error zero one, you doesn't have any role defined in this module. हमें लगता है कि हमने यहाँ पे हमारे रोल कहाँ गए, लेकिन इसका एक सॉल्यूशन है, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे इसको यहाँ से लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के बाद हमें अब क्या खोलना है, हमें यहाँ गूगल पर जाके SSO टाइप करना है। जैसे हम SSO ID में LOGIN करते हैं वैसे ही करना है। यहाँ पे rajasthan सिंगल साइन ऑन करना है। उसके बाद वापस से हम DDO का आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद कैप्चा कोड डालेंगे। उसके बाद हम LOGIN बटन पे क्लिक करेंगे। LOGIN बटन पे क्लिक करने के बाद थोड़ी देर वेट करना है हमें, एक बार पेज हमारा ओपन हो जाए। इसके बाद हमें यहाँ मिलेगा आइकन IFMS 3.0। अगर नहीं मिलता है तो अदर एक्टिव ऐप्स में शो, अदर एक्टिव ऐप्स में आपको जरूर मिल जाएगा। अभी यहाँ पे आपको IFMS 3.0 पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे DDO का नेम शो होगा। दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, access work space and employee self service. आपको यहाँ एक्सेस वर्क स्पेस पे क्लिक करना है। अब देखिए आपको वापस से आपके सारे रोल दिखेंगे। अब जिस पे आप डेस्क में काम करते हैं, आपके जो DDO हैं उस पर क्लिक कीजिए। और एक बात और बता दूं, जो रिवर्ट salary बिल नहीं मिल रहे हैं, प्रोसेस का बटन नहीं मिल रहा है, वो इस वजह से नहीं मिलता है आपको कि आप डेस्क वन पे LOGIN कर लेते हैं। आपको डेस्क टू या डेस्क थ्री जिस पे भी आपकी DDO आईडी दिख रही है उस पर क्लिक करके नीचे क्लिक करना है एंड फिर आप वापस एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे जाइए। अब आपको किसी प्रकार का LOGIN एरर प्रदर्शित नहीं होगा। एक बार ये पेज लोड हो जाए, मैं बता देता हूँ आपको।
अब हम देखेंगे यहाँ पे हमें किसी भी तरह का एरर प्राप्त नहीं हो रहा है। आप आराम से आपके IFMS 3.0 पर वर्क कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप किसी भी तरह का एरर शो नहीं है। अब आप आराम से काम कीजिए। रिवर्ट का बिल का ऑप्शन भी मिलेगा, सब मिलेंगे। इस तरह आपको IFMS 3.0 पर LOGIN करना है। डायरेक्ट मत कीजिए, SSO के थ्रू कीजिए, तो आपको किसी भी प्रकार का एरर शो नहीं होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इसे अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कर देना ताकि उनके भी एरर की प्रॉब्लम ना आए। Thank you so much.